मोक्ष का अधिकारी कौन है एक धार्मिक का था, ब्रह्माजी के कुल में एक बड़े ही धर्मात्मा और दानी राजा का जन्म हुआ, उनका नाम वसु था, वसु जहां से भी संभव हो ग्यान इकठा करते रहते थे, इसलिए अपने ग्यान और जानकारी के लिए भी बहुत प पहुचे, ब्रह्माजी के भवन में देवों की सभा चल रही है, इतने में रैभिय मुनी आ वहां गए, रैभिय देवगुरु व्रिहसपती से मिलने आये थे, वसु उनके साथ व्रिहसपती के घर चले गए, रैभिय ने व्रिहसपती से पूछा मेरी एक शनका का समाधान क क्या अज्यानी को भी मोक्ष प्राप्थ हो सकता है या बिना अज्यान प्राप्थ कीए मोख्ष हो ही नहीं सकता। ब्रहस्पती हसने लगे। फिर बोले इस संदर्व में ब्राह्मण और शिकारी की एक कथा सुनाता हूँ। अत्री कुल में जन्में ब्राह्मन सयमन तथा नीच कर्म करने वाले बहेलिये निष्ठुरक की कथा आपका संदेह दूर करने में सहायता करेगी। तीनों पहर पूजा पाठ करने वाले सयमन गंगा नहाने गए। वहां एक शिकारी दिखा। सयमन बोले शिकारी यह जीवहत्या का काम ठीक नहीं इसे छोड़ दो। यह सुनकर शिकारी मुस्कराने लगा। इससे पहले कि सयमन कुछ बोलते शिकारी बोल पड़ा सभी प्राणियों में आत्मा के रूप में भगवान बसते हैं। सच्चे पुरुष को चाहिए कि वह इस अहनकार को त्याग दे कि मैं करता हूं। कोई कुछ नहीं करता। जो करता है सब इश्वर करता है। सब प्रभु की लीला है तो ऐसे में क्या शिकार और क्या शिकारी मारने वाला भी वही मरने वाला भी वही आप किसी को हीन न समझे डॉट शिकारी होकर ऐसी ग्यान की बाते कर रहा है ये सुनकर ब्राह्मन सयमन आश्चर्य में बोला तुम कौन हो जो इतने तर्क के साथ अपनी बात रख रहे हो शिकारी ने कोई जवाब नहीं दिया वो लोहे का एक जाल लेकर आया जाल को सूखी लकडियों के उपर डाल दिया फिर सयमन के हाथ एक लुकाथी दे कर कहा विप्रवर इन लकडियों में आग लगा दे सयमन के आग लगाने की देर थी देखते ही देखते सूखी लकडिया धधक कर जलने लगी जाल के विभिन छेदों से अगनी की ज्वाला लहराने लगी शिकारी ने आग की ओर इशारा करते हुए कहा विप्रवर आप इन छेदों में से निकलती आग की कोई एक ज्वाला या आग निपंज उठा ले क्योंकि अब मैं आग बुझाओंगा शिकारी ने आग पर जल फेका तो पल भर में ही धधकती आग शांत हो गई शिकारी बोला रिशिवा जो आग आपने चुनी थी वह मुझे दे दे उसी के सहारे मैं अपना जीवन यापन करूंगा सयमन ने आग पर निगाह डाली पर वहां अब आग कहा आग की सभी ज्वालाय कब की शांत हो चुकी थी सयमन आग मूंद कर शांत बैठ गए शिकारी ने कहा यही हाल संसार का है सबके मूल में भगवान की ही जोद जल रही है यदि व्यक्ति अपने स्वाभाविक धर्म का अनुसरन करते हुए रिदय को परमात्मा से जोड़कर कोई भी शुब अशुब कार्य करता है फिर उस कार्य को प्रभू को समर्पित कर देता है तो उसे न तो कोई दुख होता है नहीं वो कर्म संबंधी पाप पुन्य के चक्कर में पढ़ता है इतना कहना भर्था की आकाश से फूलों की वर्षा होने लगी रतनों से सजे धजे कई विमान आसपास उतर आए शिकारी निष्ठुर्क अद्वैत ब्रह्म का उपासक्था सो उसने योग विद्या से कई शरीर बना लिये तथा अनेक विमानों में बैट स्वर्भ चला गय व्रिहस्पती बोले तो हे राजन वसु और मुनिवर रैध्य इससे ये सिधा होता है कि अपने वर्ण और आश्रम के अनुरूप कार्य करने वाला कोई भी व्यक्ति ग्यान प्राप्त करने के बाद मुक्ती का अधिकारी हो जाता है